लाल सागर में houthi का खौफ इस कदर बढ़ चुका है कि अब अमेरिका के युद्धपोत और मालवाहक जहाज houthi का नाम सुनते ही चौकन्ने हो जाते हैं। लाल सागर में मालवाहक जहाजों पर आसमान से कब houthi की मिसाइल और ड्रोन टूट पड़े, किसी को नहीं पता। houthi के इन हमलों ने एक बात तो साबित कर दी है कि लाल सागर में उसे अमेरिका जैसी सुपर पावर तक हरा नहीं सकती और यही वजह है कि अमेरिका और अन्य पश्चिमी देश houthi की काट ढूंढने में लगे हुए हैं। लेकिन अभी तक houthi का कोई तोड़ उन्हें मिलता नजर नहीं आ रहा। और इसी बीच houthi भी लगातार लाल सागर में जहाजों और युद्धपोतों पर दनादन हमले कर रहा है। दरअसल अब houthi ने israel से जुड़े बल्क कैरियर लैक्स के ऊपर 5 मिसाइलें दागी हैं। पहले खबर आई थी कि houthi ने इस जहाज पर एक हमला किया था, लेकिन अब सिक्योरिटी कंपनी LSS SAPU ने न्यूज एजेंसी रॉयटर्स को बताया कि houthi ने israel से जुड़े इस जहाज पर 5 मिसाइलें दागी हैं। रॉयटर्स के मुताबिक ये जहाज अनाज से लदा हुआ था और उसके ऊपर हमला उस वक्त हुआ जब ये यमन के बंदरगाह शहर होदेदा से होकर गुजर रहा था। इसको लेकर houthi के प्रवक्ता याया सारी का भी बयान आया है, जिसमें उन्होंने इस हमले की पुष्टि कर दी है।
نفذت القوات البحرية وسلاح الجو المسير والقوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى 6 عمليات عسكرية، وعلى النحو التالي: 3 عمليات عسكرية في البحر الأحمر، استهدفت الأولى سفينة لاكس وقد أصيبت إصابة مباشرة وتضررت بشكل كبير بفضل الله. العملية الثانية استهدفت سفينة موريا، والعملية الثالثة استهدفت سفينة سيليدي، وقد نفذت العمليات الثلاث بعدد من الصواريخ البحرية والبالستية والطائرات المسيرة.
वहीं इस हमले को लेकर सिक्योरिटी कंपनी LSS SAPU का कहना है कि जहाज को नुकसान हुआ है। हालांकि जहाज का चालक दल सुरक्षित है। कंपनी का कहना है कि इस जहाज पर 23 क्रू मेंबर थे। इसमें यूक्रेन, फिलिपिनो और मिस्र के सदस्य सुरक्षा बलों के साथ जहाज पर तैनात थे। वहीं LSEG shipping data के मुताबिक 28 मई 2024 को इस जहाज की आखिरी लोकेशन ईरान के बंदर इमाम खुमैनी थी। आपको बता दें कि houthi ने israel के खिलाफ अपने चौथे और पांचवें चरण के हमलों का ऐलान किया था।
और इसी कड़ी में उसने हाल ही में 6 इजरायली जहाजों को निशाना बनाया है। houthi ने Laax, Moria, Sea Lady, US ship Elba पर लाल सागर और मर्क्स हार्टफोर्ड पर अरब सागर और मिनर्वा एंटोनियो पर भूमध्य सागर में हमला किया है। आपको बता दें कि इन हमलों को लेकर houthi के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल याया साहरी ने कहा कि इन सभी जहाजों ने कब्जे वाले फिलिस्तीनी बंदरगाह पर लगे नेविगेशन के बैन का उल्लंघन किया था, इसलिए इन जहाजों पर हमला किया गया है। houthi का कहना है कि वो घोषित इलाके में किसी भी इजरायली जहाज को छोड़ेगा नहीं, भले ही उसे कहीं भी जाना हो। houthi पहले ही साफ कर चुका है कि पश्चिमी देशों का कोई भी जहाज अगर इजराइल या उसके कब्जे वाले फिलिस्तीन की तरफ जाता है तो वो houthi का वैध टारगेट होगा, भले ही वो किसी भी देश का जहाज हो।